हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel Om computer and technical institute में। आज हम आपके लिए लाए हैं CCC के एग्ज़ाम में पूछे जाने वाले मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आप लोग इस क्लास को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा और आप लोग अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिएगा, जिससे और भी स्टूडेंट हमारे चैनल से जुड़ सकें और अपने एग्ज़ाम की तैयारी को और बेहतर बना सकें। तो आइए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, लिब्रे ऑफिस राइटर में इंसर्ट पेज ब्रेक की शॉर्टकट कुंजी क्या है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर में इंसर्ट पेज ब्रेक का यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन सी शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल करेंगे। ऑप्शन ए दिया है control plus enter, option B दिया है shift plus enter, option C दिया है alt plus shift plus enter, option D दिया है control plus shift plus enter. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A control plus enter. अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर में पेज ब्रेक करना चाहते हैं या इंसर्ट पेज ब्रेक का यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप अपने कीबोर्ड से कंट्रोल की के साथ इंटर की को प्रेस करेंगे तो आपके पेज ब्रेक ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो इसको आप याद रखिएगा। अगर आपके क्वेश्चन में देता है कि लिब्रे ऑफिस राइटर में इंसर्ट पेज ब्रेक की शॉर्टकट कुंजी क्या है तो आपका आंसर होगा कंट्रोल प्लस इंटर। यहाँ और भी आपसे शॉर्टकट क्वेश्चन में पूछ सकता है, जैसे अगर आपके क्वेश्चन में पूछता है कि लाइन ब्रेक करने के लिए कौन सी शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल करते हैं, तो आप बताइए अगर हमें लिब्रे ऑफिस राइटर में लाइन ब्रेक करना हो तो उसके लिए हम कौन सी शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल करेंगे। जिसको भी पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। अगर हम लिब्रे ऑफिस राइटर में लाइन ब्रेक करना चाहते हैं तो उसके लिए कौन सी शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल करेंगे, तो उसके लिए आपका हो जाएगा शिफ्ट प्लस इंटर। अगर आपसे क्वेश्चन में देता है लाइन ब्रेक करने के लिए तो आपका आंसर होगा शिफ्ट प्लस इंटर। ये आपका लाइन ब्रेक करने के लिए शॉर्टकट की होता है, तो इसको भी आपको याद रखना है। अब यहाँ आपसे क्वेश्चन और भी पूछ सकता है। अगर आपसे क्वेश्चन में देता है कि लिब्रे ऑफिस राइटर में कॉलम ब्रेक करने की शॉर्टकट कुंजी क्या होती है। कॉलम ब्रेक का मतलब होता है अगर आप पेज पे कोई भी मैटर टाइप कर रहे हैं, अगर आपको यहाँ बीच से कोई कॉलम डिवाइड करना है तो उसके लिए आप कौन से शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल करेंगे।
तो अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है तो आप बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर में कॉलम ब्रेक का यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन सी शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल करेंगे? तो इसमें इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये control plus shift plus enter. अगर आपके क्वेश्चन में control plus shift plus enter पूछा है, विकल्प में दिया है, तो यही आपके क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। इसका यूज हम किस लिए करते हैं? तो कॉलम ब्रेक के लिए। तो ये तीनों शॉर्टकट आपको याद रखने हैं, इसमें से कोई भी आपके एग्जाम में पूछ सकता है। अगर आपके एग्जाम में पेज ब्रेक की शॉर्टकट पूछेगा तो आप बताएंगे कंट्रोल प्लस इंटर। अगर आपके क्वेश्चन में लाइन ब्रेक की शॉर्टकट पूछेगा तो आप बताएंगे शिफ्ट प्लस इंटर। और अगर आपके क्वेश्चन में कॉलम ब्रेक की शॉर्टकट पूछेगा तो आप बताएंगे control plus shift plus enter. तो ये तीनों शॉर्टकट आपको याद रखने हैं, क्योंकि इन तीनों शॉर्टकट में से कोई भी आपके एग्जाम में पूछ सकता है और ये क्वेश्चन आपके कई बार एग्जाम में पूछे भी जा चुके हैं। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित सर्च इंजन कौन सा है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपको बताना है इसमें कि माइक्रोसॉफ्ट द्वारा कौन सा सर्च इंजन विकसित किया गया था। ऑप्शन ए दिया है अल्टा विस्टा, ऑप्शन बी दिया है डक डक गो, ऑप्शन सी दिया है बिंग, ऑप्शन डी दिया इंडेक्स। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी बिंग। बिंग क्या है? आपका एक सर्च इंजन है जिसका निर्माण किसके द्वारा किया गया था या इसका विकास किसके द्वारा किया गया था? तो माइक्रोसॉफ्ट कंपनी द्वारा इसका विकास किया गया था। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। बायोस का संक्षिप्त नाम क्या है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है बी आई ओ एस का संक्षिप्त नाम क्या है। आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है इसका फुल फॉर्म क्या होता है या इसका पूरा नाम क्या है। जिसको भी पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C basic input output system. ये आपके बायोस का फुल फॉर्म होता है, इसको भी आपको याद रखना है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। एफ ए टी बत्तीस फाइल सिस्टम में फाइल नेम की अधिकतम लंबाई क्या है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो आपके फाइल सिस्टम एफ ए टी बत्तीस होते हैं उसमें आपकी जो फाइल की लंबाई होती है या नाम होती है उसकी अधिकतम लंबाई कितनी होती है। ऑप्शन ए दिया आठ कैरेक्टर्स, ऑप्शन बी दिया बत्तीस कैरेक्टर्स, ऑप्शन सी दिया चौंसठ कैरेक्टर्स, ऑप्शन डी दिया दो सौ पचपन कैरेक्टर्स। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन की राइट आंसर की क्या है। तो चलिए आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी 255 कैरेक्टर्स। यहाँ आपसे एक क्वेश्चन और भी पूछ सकता है, एफ ए टी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए एफ ए टी का फुल फॉर्म क्या है। ये भी आपके क्वेश्चन में कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है। एफ ए टी का पूर्ण रूप बताइए। तो इसका फुल फॉर्म होता है आपका file allocation allocation table. ये इसका फुल फॉर्म होता है, इसको भी आपको याद रखना है। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है तो आपको याद बताना है फाइल एलोकेशन टेबल। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटरों में किस भाषा का प्रयोग किया जाता है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर में हम कौन सी भाषा का प्रयोग करते थे या किया जाता था। ऑप्शन ए दिया है असेंबली लैंग्वेज, ऑप्शन बी दिया मशीन लैंग्वेज, ऑप्शन सी दिया high level language, option D दिया बेसिक। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए असेंबली लैंग्वेज। इस भाषा का यूज हम करते थे सेकंड जनरेशन के कंप्यूटरों में। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। लिब्रे ऑफिस राइटर में थिसॉरस का ऑप्शन कहाँ पर होता है? ऑप्शन ए दिया इंसर्ट, ऑप्शन बी दिया व्यू, ऑप्शन सी दिया एडिट, ऑप्शन डी दिया टूल्स। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो आप लोग बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी टूल्स मेनू। इसमें आपको थिसर्स का ऑप्शन पाया जाता है। आपसे क्वेश्चन में पूछ सकता है थिसर्स का शॉर्टकट की क्या होता है, तो बताइए इसका शॉर्टकट की क्या है। अगर आपसे पूछा जाए इसका यूज किस लिए किया जाता है, तो अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर में किसी भी शब्द का समानार्थी शब्द आप देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप इस ऑप्शन का यूज करते हैं। तो इसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस एफ सेवन।
इसको भी आपको याद रखना है कि अगर आपसे इसका शॉर्टकट की पूछता है तो आपको बताना है कंट्रोल प्लस एफ सेवन। अगर आपके क्वेश्चन में दे दे लिब्रे ऑफिस राइटर में एफ सेवन किसकी शॉर्टकट की होती है, सिर्फ एफ सेवन अगर लिखा है तो चलिए बताइए एफ सेवन से आपके लिब्रे ऑफिस राइटर में क्या खुलता है, तो आप बताएंगे स्पेलिंग चेक। आपकी स्पेलिंग चेकिंग करने के लिए आप कीबोर्ड से एफ सेवन प्रेस का यूज कर सकते हैं। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। एम क्यू टी टी का फुल फॉर्म क्या है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है एम क्यू टी टी का फुल फॉर्म क्या है। आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A message queuing telemetry transport. ये आपको याद रखने हैं, ये भी आपके क्वेश्चन में कई बार एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा गया है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा भौतिक मेमोरी के स्पष्ट आकार को बढ़ाने के लिए किस तकनीक का उपयोग किया जाता है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि ऑपरेटिंग सिस्टम द्वारा अगर आप फिजिकल मेमोरी के आकार को बढ़ाना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन सी तकनीक का यूज करते हैं। आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी वर्चुअल मेमोरी। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। इनमें से कौन इनपुट डिवाइस का उदाहरण है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपको बताना है इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस का उदाहरण होता है। ऑप्शन ए दिया है मॉनिटर, ऑप्शन बी दिया है प्रिंटर, ऑप्शन सी दिया है स्पीकर, ऑप्शन डी दिया है माउस। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी माउस। माउस आपका क्या है, एक इनपुट डिवाइस है। बाकी ये आपके तीनों डिवाइस जो होते हैं ये आपके आउटपुट होते हैं और माउस आपका क्या है, इनपुट है। तो इसको भी आपको याद रखना है। और एक चीज़ है, माउस को हम पॉइंटिंग डिवाइस के नाम से भी जानते हैं। अगर क्वेश्चन में ये भी दे सकता है आपको कि माउस एक प्रकार का पॉइंटिंग डिवाइस है, ट्रू या फॉल्स, तो आपका आंसर ट्रू होगा। माउस को हम पॉइंटिंग डिवाइस के नाम से भी जानते हैं।
अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। मोबाइल उपकरणों के हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर संसाधनों को प्रबंधित करने के लिए किस प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम डिजाइन किया गया है? ऑप्शन ए दिया है embedded operate OS, option B दिया डेस्कटॉप ओएस, ऑप्शन सी दिया नेटवर्क ओएस, ऑप्शन डी दिया रियल टाइम ओएस। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ये आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ओएस का फुल फॉर्म भी आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो इसका फुल फॉर्म होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। इसको भी आपको याद रखना है, अगर आपके क्वेश्चन में ओएस का फुल फॉर्म पूछता है तो ऑपरेटिंग सिस्टम होते हैं। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। लिनक्स में M R M D I R command क्या है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में R M D I R command का यूज किस लिए किया जाता है या क्या है? ऑप्शन ए है आपका remove only empty directories, option B दिया remove only directory, option C दिया है remove only sub directory, option D दिया है डिस्प्ले एम्प्टी डायरेक्टरी। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A remove only empty directories. इसके लिए हम R M D I command का यूज करते हैं लिनक्स में। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। इसका मतलब होता है ये कि ये सिर्फ खाली डायरेक्टरी को ही रिमूव करता है। कंप्यूटर में बूटिंग शब्द का क्या अर्थ है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि कंप्यूटर में जो बूटिंग होता है उसका क्या अर्थ होता है। ऑप्शन ए दिया अपडेटिंग सॉफ्टवेयर, ऑप्शन बी दिया shutting down the computer, option B दिया starting up the computer, option D दिया इंस्टॉलिंग न्यू हार्डवेयर। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C starting up the computer. ये आपके बूटिंग शब्द का अर्थ होता है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछ ले बूटिंग कितने प्रकार की होती है, तो चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए बूटिंग कितने प्रकार की होती है। तो आप बताएंगे बूटिंग आपके दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से होते हैं कमेंट बॉक्स में बताइए। आपके बूटिंग दो प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से? तो आपका एक होता है कोल्ड बूटिंग और दूसरा आपका होता है वार्म बूटिंग।
ये दो तरीके के आपके बूटिंग होते हैं, एक कोल्ड बूटिंग और एक वार्म बूटिंग। इसको भी आपको याद रखना है, ये भी आपके क्वेश्चन में पूछ सकते हैं। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। ऑपरेटिंग सिस्टम को रैम में लोड करने के लिए निम्नलिखित में से कौन जिम्मेदार है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया ऑपरेटिंग सिस्टम में अगर आपको रैम में लोड करना है तो उसके लिए कौन जिम्मेदार होता है या कौन जिम्मेदार है? ऑप्शन ए दिया कर्नल, ऑप्शन बी दिया बूट लोडर, ऑप्शन सी दिया बायोस, ऑप्शन डी दिया नन। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बूट लोडर। अब यहाँ आपसे क्वेश्चन में पूछ ले रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, बताइए रैम का फुल फॉर्म क्या है। तो जिसको भी पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो रैम का फुल फॉर्म होता है आपका रैंडम एक्सेस मेमोरी। ये आपके रैम का फुल फॉर्म होता है। यहाँ भी पूछ सकता है रैम किस प्रकार की मेमोरी होती है, तो चलिए बताइए कमेंट बॉक्स में बताइए रैम किस प्रकार की मेमोरी होती है। तो रैम आपकी एक अस्थायी मेमोरी होती है, अस्थायी मेमोरी होती है, क्योंकि इसमें अगर आपके कंप्यूटर की पावर सप्लाई बंद कर दी जाए तो इसमें जितनी भी सूचनाएं होती हैं सब आपकी समाप्त हो जाती हैं। और आपका एक आता है रोम। अगर क्वेश्चन में दे दे रोम का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है आपका रीड ओनली मेमोरी। और ये किस प्रकार की मेमोरी होती है, तो ये आपकी अस्थायी मेमोरी होती है। इसको भी आपको याद रखना है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। डब्ल्यू पी ए का पूर्ण रूप क्या है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया डब्ल्यू ए के डब्ल्यू ए पी का पूर्ण रूप बताना है आपको। ऑप्शन ए दिया wireless protected access, option B दिया है WiFi protected access, option C दिया है WiFi password access, option D दिया है वायरलेस पासवर्ड एक्सेस। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B WiFi protected access. ये आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। गूगल की स्थापना कब हुई? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो गूगल है उसकी स्थापना कब हुई थी। ऑप्शन ए दिया उन्नीस सौ पंचानवे, ऑप्शन बी दिया उन्नीस सौ छियानवे, ऑप्शन सी दिया दो हज़ार, ऑप्शन डी दिया उन्नीस सौ अट्ठानवे। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उन्नीस सौ अट्ठानवे। उन्नीस सौ अट्ठानवे में आपके गूगल का विकास हुआ था। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। लिब्रे ऑफिस राइटर में डिजिटल सिग्नेचर का विकल्प किस मेनू में होता है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप लिब्रे ऑफिस राइटर में डिजिटल सिग्नेचर का यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन उस विकल्प का यूज आप किस मेनू में मिलता है या होता है? ऑप्शन ए दिया है फॉर्मेट, ऑप्शन बी दिया इंसर्ट, ऑप्शन सी दिया है इंसर्ट, ऑप्शन डी दिया है फाइल। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। यहाँ आपके दो बार इंसर्ट टाइप हो गए हैं मिस्टेक, तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D file menu. File menu में आपको डिजिटल सिग्नेचर का ऑप्शन मिल जाता है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। आई एम पी एस के लिए किसकी आवश्यकता नहीं है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप आई एम पी एस का यूज करते हैं तो उसमें आपको किसकी आवश्यकता नहीं होती है। ऑप्शन ए दिया नेम, ऑप्शन बी दिया अकाउंट नंबर, ऑप्शन बी सी दिया पैन नंबर, ऑप्शन डी दिया I F S C code. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी पैन नंबर। आपको पैन नंबर की आवश्यकता नहीं होती है, नेम की आवश्यकता होती है, अकाउंट नंबर की आवश्यकता होगी और I F S C code की आवश्यकता होगी। अब यहाँ आपसे क्वेश्चन में पूछ सकता है पैन का फुल फॉर्म क्या होता है। तो बताइए पैन का फुल फॉर्म क्या है। तो पैन का फुल फॉर्म होता है आपका परमानेंट अकाउंट नंबर। ये आपके पैन का फुल फॉर्म होता है। अब यहाँ आपसे पूछ सकता है आई एफ एस सी का फुल फॉर्म क्या होता है। चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए आई एफ एस सी का फुल फॉर्म क्या है। जिसको भी पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में कई बार पूछा गया है। तो आपके आई एफ एस सी का फुल फॉर्म होता है इंडियन फाइनेंशियल सिस्टम कोड। इसको भी याद रखना है आपको, ये भी आपके एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। लिब्रे ऑफिस कैल्क में फाइव पाइवोट टेबल का ऑप्शन किस मेनू में होता है? ऑप्शन ए दिया इंसर्ट, ऑप्शन बी दिया डाटा, ऑप्शन सी दिया टूल्स, ऑप्शन डी दिया फॉर्मेट। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B data. Data menu में आपको पाइवट टेबल का ऑप्शन मिल जाएगा। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। आई बी एम चौदह जीरो तीन क्या है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है आई बी एम चौदह जीरो तीन क्या है। ऑप्शन ए दिया है मिनी computer, ऑप्शन बी दिया माइक्रो computer, ऑप्शन सी दिया सुपर computer, ऑप्शन डी दिया प्रिंटर। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी प्रिंटर। ये आपका एक प्रिंटर होता है। अगर आपसे क्वेश्चन में आई बी एम का फुल फॉर्म पूछा जाए तो बताइए कमेंट बॉक्स में आई बी एम का फुल फॉर्म क्या होता है। तो इसका फुल फॉर्म होता है आपका इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। इसको भी याद रखना आपको। अगर आई बी एम का फुल फॉर्म पूछा जाता है तो इंटरनेशनल बिजनेस मशीन होता है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। ए एल यू का प्राथमिक कार्य क्या है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है ए एल यू का जो मुख्य कार्य होता है वो क्या है। ऑप्शन ए दिया है to store data, option B दिया है to manage input output operations, option C दिया है to perform arithmetic and logical operations, option D दिया है टू कंट्रोल मेमोरी एक्सेस। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C to perform arithmetic and logic operations. ये आपके ए एल यू का मुख्य प्राथमिक कार्य होता है। आपसे क्वेश्चन में पूछ सकता है ए एल यू का फुल फॉर्म क्या होता है। तो बताइए ए एल यू का पूर्ण रूप क्या है। तो इसका फुल फॉर्म होता है आपका अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। ये आपके ए एल यू का फुल फॉर्म होता है, इसको भी आपको याद रखना है, अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। किस प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम में उपयोगकर्ता वास्तविक समय में सिस्टम के साथ सीधे इंटरेक्ट करता है? ऑप्शन ए दिया real time operating system, option B दिया batch operating system, option C दिया time sharing operating system, option D दिया डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A real time operating system. अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। विंडोज एन टी में निम्नलिखित में से कौन सा डिफ़ॉल्ट फाइल सिस्टम है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपके जो विंडोज एन टी ऑपरेटिंग सिस्टम है उनमें कौन सा डिफ़ॉल्ट फाइल सिस्टम है। ऑप्शन ए दिया एफ ए टी बत्तीस, ऑप्शन बी दिया N T F S, option C दिया E X E X T three, option D दिया नन। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B N T F S. अब आपसे यहाँ क्वेश्चन में पूछ सकता है एन टी एफ एस का फुल फॉर्म क्या होता है। तो चलिए बताइए कमेंट बॉक्स में एन टी एफ एस का फुल फॉर्म क्या है। तो जिसको भी पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए। तो एन टी एफ एस का फुल फॉर्म होता है न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम, ये इसका फुल फॉर्म होता है, इसको भी आपको याद रखिएगा। एन टी एफ एस का फुल फॉर्म पूछा जाता है तो न्यू टेक्नोलॉजी फाइल सिस्टम। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसा कार्य है जिसके लिए ऑपरेटिंग सिस्टम जिम्मेदार नहीं है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है इनमें से कौन सा ऐसा कार्य है जिसके लिए ऑपरेटिंग सिस्टम जिम्मेदार नहीं होती है। ऑप्शन ए दिया है मेमोरी मैनेजमेंट, ऑप्शन बी दिया है फाइल मैनेजमेंट, ऑप्शन सी दिया है प्रोसेस मैनेजमेंट, ऑप्शन डी दिया है वायरस प्रोटेक्शन। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वायरस प्रोटेक्शन। ये आपके ऑपरेटिंग सिस्टम इसके लिए जिम्मेदार नहीं होता है। बाकी आपके file memory management operating system ही देखता है, फाइल मैनेजमेंट ये भी, और प्रोसेस मैनेजमेंट, ये तीनों काम आपके होते हैं। बाकी आपके वायरस प्रोटेक्शन ये ऑपरेटिंग सिस्टम इसके लिए जिम्मेदार नहीं है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे।
यूनिक्स लिनक्स में किसी प्रक्रिया को समाप्त करने के लिए निम्नलिखित में से किस कमांड का उपयोग किया जाता है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप यूनिक्स या लिनक्स में किसी भी प्रक्रिया को समाप्त करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन से कमांड का यूज करेंगे। ऑप्शन ए दिया है किल, ऑप्शन बी दिया है इंड, ऑप्शन सी दिया है इजेक्ट, ऑप्शन डी दिया टर्मिनेट। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A kill. Kill command का यूज हम करते हैं यूनिक्स या लिनक्स में किसी भी प्रक्रिया को समाप्त करने के लिए। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि इनमें से कौन सा आपका ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है। ऑप्शन ए दिया आपका माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, ऑप्शन बी दिया आपका एडोब फोटोशॉप, ऑप्शन सी दिया है विंडोज़ टेन, ऑप्शन डी दिया गूगल क्रोम। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी विंडोज़ टेन। विंडोज़ टेन आपका क्या है, एक प्रकार का ऑपरेटिंग सिस्टम है। अगर आपसे पूछा जाए विंडोज टेन का विकास कब हुआ था, तो चलिए बताइए कमेंट बॉक्स में विंडोज़ टेन का विकास कब हुआ था। तो आपको बताना पड़ेगा दो हज़ार पंद्रह। दो हज़ार पंद्रह में आपका विंडोज़ टेन का विकास हुआ था। और किस कंपनी द्वारा बनाया गया था, तो माइक्रोसॉफ्ट। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। लिब्रे ऑफिस राइटर डॉक्यूमेंट के लिए आमतौर पर कौन सा फाइल एक्सटेंशन उपयोग किया जाता है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया है कि लिब्रे ऑफिस राइटर में अगर आप कोई भी डॉक्यूमेंट सेव करते हैं तो उसके लिए आप कौन से फाइल एक्सटेंशन का यूज करते हैं या उपयोग किया जाता है। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A dot O D T. अगर आपसे क्वेश्चन पूछ ले ओ डी टी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो इसका फुल फॉर्म होता है ओपन, ओपन डॉक्यूमेंट टेक्स्ट होता है। तो हम लिब्रे ऑफिस राइटर में डॉक्यूमेंट के लिए डॉट ओ डी टी का यूज करते हैं। अगर आपसे यहाँ क्वेश्चन में पूछ ले लिब्रे ऑफिस राइटर में न्यू टेम्पलेट के लिए कौन से फाइल एक्सटेंशन का यूज किया जाता है, तो बताइए लिब्रे ऑफिस राइटर में न्यू टेम्पलेट के लिए कौन सा फाइल एक्सटेंशन नेम यूज किया जाता है, तो उसके लिए यूज किया जाता है डॉट ओ टी टी। इसको भी याद रखिएगा, ये भी आपसे क्वेश्चन में पूछ सकता है। न्यू टेम्पलेट के लिए डॉट ओ टी टी का यूज करते हैं और लिब्रे ऑफिस राइटर में होता है तो डॉट ओ डी टी का यूज करते हैं। यहाँ और भी बता देते हैं, राइटर का आपका डॉट ओ डी टी होता है इम्प्रेस का आपका डॉट ओ डी पी होता है और कैल्क के लिए आपका डॉट ओ डी एस होता है। इसको भी याद रखिएगा, ये भी आपसे क्वेश्चन में पूछ सकते हैं। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। डिस्क की सभी कंटेंट को मिटाने की प्रक्रिया को कहा जाता है। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि अगर आप डिस्क में सभी कंटेंट को मिटाना चाहते हैं तो उसकी प्रक्रिया, मिटाने की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं। आपके नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी फॉर्मेटिंग। हम डिस्क के सभी कंटेंट को मिटाने की जो प्रक्रिया होती है उसको हम क्या कहते हैं, फॉर्मेटिंग कहते हैं। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। कौन सी मेमोरी का एक्सेस टाइम सबसे कम है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया, आपको बताना है कौन सी मेमोरी होती है जिसको एक्सेस टाइम सबसे कम होती है। ऑप्शन ए दिया कैश मेमोरी, ऑप्शन बी दिया रैम, ऑप्शन सी दिया रोम, सॉरी यहाँ आपका दो बार रैम रैम टाइप हो गया, यहाँ आपका होगा रोम, और ऑप्शन डी दिया ऑक्सिलरी मेमोरी। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A cache memory. Cache memory को एक्सेस करने के लिए हमें सबसे कम समय लगता है। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। स्लाइड शो व्यू की शॉर्टकट कुंजी क्या है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है अगर आप स्लाइड शो का यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन सी शॉर्टकट कुंजी का यूज करेंगे। ऑप्शन ए दिया shift plus F five, option B दिया एफ एट, ऑप्शन सी दिया एफ इलेवन, ऑप्शन डी दिया एफ फाइव। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D F five. F five का यूज करते हैं हम स्लाइड शो को देखने के लिए। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। क्रेडिट कार्ड में ए आर पी का आर पी क्या है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया आपके जो क्रेडिट कार्ड होते हैं उसमें ए आर पी क्या है। ऑप्शन ए दिया annual processing rate, option B दिया annual percentage rate, option C दिया auto percentage rate, option D दिया ऑटो प्रोसेसिंग रेट। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। और आप लोग वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा जिससे और भी स्टूडेंट हमारे चैनल से जुड़ सकें और अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर बना सकें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B annual percentage rate.
अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। स्टार्ट मेनू ओपन करने का शॉर्टकट की क्या है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया अगर आप स्टार्ट मेनू को ओपन करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन सी शॉर्टकट की का यूज करते हैं? ऑप्शन ए दिया विंडो लोगो, ऑप्शन बी दिया window logo plus S, option C दिया window logo plus M, option D दिया नन ऑफ these. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए विंडो लोगो। अगर आप अपने कीबोर्ड से विंडो लोगो की का यूज करते हैं तो आपका स्टार्ट मेनू ओपन हो जाएगा। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम में एक से अधिक प्रोग्राम एक साथ चल सकते हैं। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है आपके जो मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसमें आप एक से अधिक प्रोग्राम को एक साथ चला सकते हैं। Option A true, option B false. तो आपको बताना है कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ट्रू या फॉल्स। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ट्रू। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। इंस्टाग्राम के संस्थापक कौन है? आपके क्वेश्चन में पूछा गया कि आपके जो इंस्टाग्राम है उसके संस्थापक कौन है। ऑप्शन ए दिया जैक डोर्सी, ऑप्शन बी दिया थॉमस एंडरसन, ऑप्शन सी दिया मार्क जुकरबर्ग, ऑप्शन डी दिया केविन सिस्ट्रोम। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option D Kevin Systrom. Kevin Systrom द्वारा इंस्टाग्राम का विकास किया गया था। अगर पूछता है किस सन में किया गया था तो 2010 में। इसको भी आपको याद रखिएगा। अगर आपसे क्वेश्चन पूछता है इंस्टाग्राम को कब लॉन्च किया गया था तो 2010 में, और किसके द्वारा किया गया था तो केविन सिस्ट्रोम के द्वारा। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। यहाँ एक क्वेश्चन और भी आपसे पूछ सकता है, मार्क जुकरबर्ग किसके फाउंडर हैं? तो आपका होता है फेसबुक। इसको भी याद रखिएगा। अगर आपसे क्वेश्चन में देता है फेसबुक के फाउंडर कौन है तो मार्क जुकरबर्ग। अब आपसे पूछ सकता है जैक डोर्सी, जैक डोर्सी द्वारा क्या डेवलप किया गया था तो बताइए। तो आपका आंसर होगा ट्विटर। ट्विटर इसको भी याद रखना आपको। जैक ट्विटर का सीईओ किसे कहते हैं या ट्विटर का विकास किसके द्वारा किया गया था तो जैक डोर्सी के द्वारा। फेसबुक का पूछेगा तो मार्क जुकरबर्ग के द्वारा, और इंस्टाग्राम के कौन है तो केविन सिस्ट्रोम। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे।
विंडोज़ में खुले प्रोग्राम्स के बीच में एक दूसरे पर जाने के लिए निम्न में से कौन सी की इस्तेमाल होती है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि विंडोज़ में आपके कई प्रोग्राम ओपन हैं, अगर आप एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम में जाना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन से की का इस्तेमाल करेंगे? ऑप्शन ए दिया alt plus tab, option B दिया control plus tab, option C दिया shift plus tab, option D दिया शिफ्ट प्लस अल्ट। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option A alt plus tab. Alt plus tab का यूज करते हैं हम एक प्रोग्राम से दूसरे प्रोग्राम में आने जाने के लिए। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। अगर हम मेल में कुछ दस्तावेज जोड़ना चाहते हैं तो हम कौन सा विकल्प चुनते हैं? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि अगर आप मेल करते समय कोई भी दस्तावेज को जोड़ना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन से विकल्प का यूज करते हैं? ऑप्शन ए दिया लिंक, ऑप्शन बी दिया कंपोज, ऑप्शन सी दिया अटैचमेंट, ऑप्शन डी दिया ऐड। तो आपको बताना है इन चारों में से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अटैचमेंट। अब यहाँ एक क्वेश्चन में और भी पूछ सकता है कि आप मेल में जो भी डॉक्यूमेंट या जो भी दस्तावेज जोड़ना चाहते हैं उसकी अधिकतम एमबी की साइज कितनी होती है? तो आपका होता है पच्चीस एम बी। इसको भी याद रखिएगा, पच्चीस एम बी तक के आप कोई भी फाइल ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। हम अगर हम एक मेल अग्रेषित करना चाहते हैं तो हम चुनते हैं। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया कि अगर आपके पास कोई मेल आया है उसे आप किसी आगे भेजना चाहते हैं तो इसके लिए आप क्या चुनते हैं? ऑप्शन ए दिया फॉरवर्ड, ऑप्शन बी दिया रिप्लाई, ऑप्शन सी दिया कंपोज, ऑप्शन डी दिया सेंड। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फॉरवर्ड। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। ओलेक्स एक सेवा है। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि ओलेक्स एक सेवा है। ऑप्शन ए दिया है C to B, option B दिया B to B, option C दिया C to C, option D दिया बी टू सी। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें और आप लोग इस वीडियो को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिएगा, जिससे और भी स्टूडेंट हमारे चैनल से जुड़ सकें और अपने एग्ज़ाम की तैयारी को और बेहतर बना सकें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option C, C to C. C to C का मतलब होता है कस्टमर टू कस्टमर।
अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। किसी विंडोज़ एप्लीकेशन में सबसे ऊपर कौन सा बार होता है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप कोई भी विंडोज़ एप्लीकेशन प्रोग्राम ओपन करते हैं तो उसके सबसे ऊपर कौन सी बार होती है या होता है। ऑप्शन ए दिया टाइटल बार, ऑप्शन बी दिया मेनू बार, ऑप्शन सी दिया स्टेटस बार, ऑप्शन डी दिया टास्क बार। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें और बताइए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए टाइटल बार। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। विंडोज़ टास्क मैनेजर दिखाने के लिए कौन सी शॉर्टकट कुंजी इस्तेमाल की जाती है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि अगर आप विंडोज़ टास्क मैनेजर को ओपन करना चाहते हैं या दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए आप कौन सी शॉर्टकट कुंजी का इस्तेमाल करेंगे। ऑप्शन ए दिया control plus shift plus del, option B दिया control plus shift plus E S C, option C दिया control plus tab plus shift, option D दिया नन ऑफ दीज. तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करिए और बताइए कि आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B control plus shift plus E S C. इसका यूज करते हैं विंडोज टास्क मैनेजर को दिखने के लिए। अब आते हैं आपके अगले क्वेश्चन पे। आई एम पी एस से हफ्ते में कितने दिन लेन देन किया जा सकता है? आपसे क्वेश्चन में पूछा गया आई एम पी एस का यूज आप हफ्ते में कितने दिन तक लेन देन कर सकते हैं या किया जा सकता है। ऑप्शन ए दिया है टू डे, ऑप्शन बी दिया फाइव डे, ऑप्शन सी दिया सेवन डे, ऑप्शन डी दिया सिक्स डे। तो आपको बताना है इसमें से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो जिसको भी क्वेश्चन का आंसर पता है वो अपने आंसर कमेंट बॉक्स में शेयर करें। तो आपके इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सेवन डे। आप आई एम पी एस का यूज़ सातों दिन कर सकते हैं, इसलिए आप देखेंगे लिखा रहता है आपका चौबीस गुणे चौबीस गुणे सात, इसका मतलब होता है आपका चौबीसों घंटा सातों दिन आप आई एम पी एस का यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ आपसे एक क्वेश्चन पूछ सकता है आई एम पी एस का फुल फॉर्म क्या होता है। तो चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए आई एम पी एस का फुल फॉर्म क्या है। तो इसका फुल फॉर्म होता है आपका इमीडिएट पेमेंट सर्विस, ये इसका फुल फॉर्म होता है। इसको भी आपको याद रखना है। अगर आपसे क्वेश्चन में देता है आई एम पी एस का फुल फॉर्म क्या है तो आपको बताना पड़ेगा immediate payment system service. I hope आज की क्लास आपको अच्छे से समझ में आई होगी। आज की क्लास में आपको किसी भी क्वेश्चन पे कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और आपको अपने क्लास की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर या फिर आप हमारे टेलीग्राम चैनल, जो कि हमारे यूट्यूब चैनल के नाम से, वहाँ संपर्क करके आप अपने क्लास की पीडीएफ पा सकते हैं। और आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूलिएगा, जिससे और भी स्टूडेंट हमारे चैनल से जुड़ सकें और अपने एग्ज़ाम की तैयारी को और बेहतर बना सकें। तो आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में।